है गाइज मैंने में सद्णान खान वेल्गम बेक टो माई यूट्यूब चैनल भी एमस फस्ट यर सो गाइज आज की वीडियो में आप कुछ पढ़ाने नहीं वाला हूं लेकिन आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़ादा इंफरमेटिव होने वाली है अगर आप कौन कौन सी हैं तो यहां से हम देखो देखना स्टार्ट करते हैं इन दा वियो ओफ इमर्जिंग सेच्वेशन रिलेटिट टो कोविड-19 पैडेमिक इन कंट्री बोर्ड ऑफ गवर्नर डिसाइडिट टो इशू रिवाइज गाइज गाइज एक गाइज पहले भी आई ती इन दे रेस्पेक्टिव स्टेट डिस्ट्रिक इस रिस्टॉटेट बाइज फॉलोइंग प्रोटोकॉल्स गाइडलाइज एडविसरीज डिरेक्शन इशूद बाइज इस्टेट गवर्मेंट इन द वी ओफ कोविड-19 नो स्पैसिफिक टाइम फ्रेम इस प्रिस्क्राइ में और जब सेंट्रल यह और स्टेट गवर्मेंट अपनी गाइडलाइन जारी कर देंगे कोविड-19 के उपर यानि कि कोलिज खुलने की सिरसितलसन का हिसाब इसके अंदर कि जब कोलिज खुलने की ओडर हो जाएंगे उसके ठीक एक महीने दो महीने के बाद में यह फाइन कंडिशन एस्टेबलिश हो जाएगी लेकिन इनने इसको कोई टाइम स्पेसिफाइब नहीं कर रहा है यहां पर इननों लिखा भी इस बात को नो स्पेसिफिक टाइम फ्रेम इस प्रिस्क्राइब और यहीं बात इनोंने यहां पर भी लिखी है ठीक है तो इन्होंने क्या सेकिंड पॉइंट में कि जब नौर्मल कंडिशन इस्टेबलिश हो जाएगी स्टेट में तो उसके बाद एक्जाम केंड़क्ट होंगे सेंट्रल और स्टेट गवर्मेंट की गाइडलाइन के बाद में लेकिन यहां पर इन्होंने एक पॉइंट और एड कर दिया जैसे को कोई सब्सक्राइब बच्चा फर्स्ट यहर में उसके एक्जाम अब होने ते लेकिन लोगडाउन लगए लोगडाउन की वह ऐसा उसके एक्जाम नहीं हो पाएं तो उसको जो है अग्स्ट क्लास की स्टड़ी स्टाट करवा दीजिए इसमें लिखा है डग कोलेजिज आर अलाओ तो लेट था स्टुडेंट तो कमेंस देर स्टडीज फोर नेक्स्ट हायर क्लासिज यह बात इन्होंने लिख रखी है इसके अंदर तो यूनिवर्सिटीज और कोलेजिज के लिए ओडर है कि आप अपने बच्चों को नेस्ट क्लास के लिए पढ़ाईए आप उनक लेकिन बच्चों को अपने प्रिवियस एर के एक्जामिनेशन को पास करना जरूरी है जब भी उनकी रिस्पेक्टिव कॉलेजिज यह इनको कंड़क्ट करवाएगी इसका मतलब यह कि कोई भी बच्चा प्रोमोट नहीं हो रहा है सब बच्चों के एक्जाम होंगे किसी को किसी को भी प्रोमोट नहीं किया जाएगा जब बस जो बच्चा फ़स्ट यह में उसके सेकंड यह की क्लासे स्टार्ट करवा दी जाएंगी और जो फॉर्थ यह उसको वेट करना पड़ेगा जब तक एक्जाम कंड़क्ट नहीं होते हैं लेकिन जब नॉर्मल कंडिशन एस्टेब्लिश हो जाएगी चाहे कभी भी हो तो उनको एक्जाम देना ही पड़ेगा ठीक है तो यह एक रिवाइज गाइड लाइन्स दी है सीसी आइम ने मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देदूंगा वहां से इस पीडियेफ को डाउनलोड कर सकते हैं या अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी इंफिर्मेटीब लगी तो आप इस वीडियो को लाइक करें और आप मेरे चेलूंप करें क्योंकि मैं अपने चैनल पर अपने बाइस पर शरीर कौर्स के वीडियो नहीं जिसे कि रचने शरीर के ओपर वीडियो आ रही है हमारी आप उनको भी जाका चेक आउट कर सकते हैं ओके गाइस थैंक यू सो मच